पुलिस एवं यातायाद द्वारा चालानी कारवाई बंद किये जाने को लेकर कॉंग्रस ने मुख्यमंत्री शिवराज सेंग चौहान के नाम एक पत्र लिखा है इंदोर शेहर के कॉंग्रस अध्यक्ष विनय वाकलीवाल पूर्व योगा कॉंग्रस अध्यक्ष एवं मद्प्रदेश राजी विकास केंदर के प्रदेश अध्याप्ष देवेंदर संग यादव ने बताया कि कोरोना जैसे बीमारी के कारण लोकडाउन के दौरान तीन महीने से पहले से ही आम जन्ता घरों में गयत थी अब जैसे तैसे अपने कारेले उद्योग, धुकान, व्यावसाइड, नौकरी, मजदूरी और रोजगार के लिए जा रही है आम लोगों के पास आर्थिक संकट बना हुआ है, साथी खाने के लाले पड़े हुए है लोग रोजी रोटी के लिए परिशान है, कई आम लोगों पर करजा हो गया है और थाने के पुलिस से हम याता है, पुलिस लोगडाउन के तीन महिने की परिशानी को दरकिनार करते हुए आम जनता के गाड़ियों के 500 रुपर से लेकर कई अधिक रुपियों के चालान बना रही है इस संकट के समय पुलिस को ऐसा करना आम जनता के साथ चालानी कारवाई करना चीक नहीं है मुख्यमंतरी शिवरासिंग चौहान को पत लेकर मांगी गई है कि चालानी कारवाई पर रोक लगाई जाए और पुलिस अधिकारियों को निरुदेशित किया जाए वे अभी चालानी कारवाई ना करें आम जनों को पुलिस समझाइश दे इस सम्मन्द में कॉग्रिस जनों का एक प्रतिनिती मंडल आईजी डी आईजी एवं यादैट पुलिस के उच अधिकारियों को भी ग्यापन शीघ्र सौपेगा मैं कहना जाऊंगा कि पिछले तीन महा कोरोना बीमारी के संकट के दोरान लागदाउन रहा सा और आम जंता घ्रों में केद रहे तो अब आम आदमी चाहें नोक्री करने वाला हो राउइट- £ और पहले से ही आम आदमी कर्जे में डूप चुका है पहले ही आर्तिक संकट से बुजर रहा है ऐसे दोर में पुलिस थाने की पुलिस यातायत पुलिस द्वारा जो चालानी कारवाई की जा रही है वो अनुची थे 500 रुपे से कम का चालान नहीं काटा जा रहा है इससे ज्यादा का अभी चालान काटा जा रहा है तो हमने प्रदेश के मुख्यमंत्री सीरी सिवराज लोगों के पास खाने के लाले पड़े हुए है और लोग आम जनता काफी परिषान है तो इस संबन में हमने मुख्यमंत्री जी को कांग्रेट जनों ने जो है एक पत्र लिखा है और सिगरी कांग्रेट जनों का एक प्रतिनीदी मंदल आईजी डी आईजी और यातायात के कुछ जन्दी कानियों से सिगरी मुलाकात करेगा